भारतीय स्वर कोकिला सरोजनी नायडू जी एक ऐसा नाम है जिनके बारे में हम सभी ने अपनी किताबों में पढ़ा है। सरोजनी नायडू उन महिलाओं में शामिल है जिन्होंने भारत की आज़ादी दिलाने के लिए कड़ा संघर्ष किया था। सरोजनी नायडू को लोग भारत कोकिला के नाम से भी जानते हैं। स्वतंत्रता सेनानी, कवित्री और देश की पहली महिला गवर्नर सरोजनी नायडू ने बचपन में ही अपने हुनर का परिचय दे दिया था। बारह साल की उम्र में सरोजनी नायडू ने बड़े अखबारों में लेख और कविताएँ लिखना शुरू कर दिया था। संकटों से बिना घबराए वे एक वीरांगना की भांति गांव-गांव घूमकर देश प्रेम का अलख जगाती रही और देशवासियों को उनके कर्तव्य की याद दिलाती रही। उनके भाषण जनता के हृदय को झकझोर देते थे और देश के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए प्रेरित करते थे। सरोजनी नायडू को बहुत सी भाषाओं का ज्ञान भी था। जगह के अनुसार वे अपना भाषण अंग्रेजी, हिंदी, बांग्ला या गुजराती में देती थी। लंदन की सभा में अंग्रेजी में बोलकर इन्होंने वहां उपस्थित सभी श्रोताओं को मंत्रमुग्ध कर दिया था। सरोजनी नायडू गांधी जी से सन 1914 में लंदन में मिली। इसके बाद उनके जीवन में क्रांतिकारी बदलाव हुआ और वे भी स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़ी। दांडी मार्च के दौरान गांधी जी के साथ आगे बढ़कर चलने वालों में सरोजनी नायडू भी शामिल थी। उन्होंने जीवन पर्यंत गांधी जी के विचारों और मार्ग का अनुसरण किया। आज़ादी की लड़ाई में तो उनका अहम योगदान था ही, भारतीय समाज में जातिवाद और लिंग भेद को मिटाने के साथ साथ उन्होंने समाज के विकास के लिए भी काम किया। हम नमन करते हैं सरोजनी नायडू जी की इस सच्ची देशभक्ति की भावना को और हमें इनके जैसा बनना है। जय हिंद, जय भारत।